प्रियांका आपका दिल से स्वागत करती हूँ इस चनल के द्वारा हम बात करते हैं मा और बच्चे के स्वास्त के बारे में तो आज का अपना टॉपिक है कि टीथिंग फेज में बच्चे के पेंज कम करने के लिए कुछ मसाज टेकनिक्स आपके साथ मैं शेयर करने वाली ही जो मैं मेरे बच्चे के साथ भी आयान के साथ भी जब वो टीथिंग फेज में था तो मैंने यूज किये थे और उसको बहुत ज़दा आराम मिला वो सारे टेकनिक्स आप यूज करने के बाद तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी की रिक्वेस्ट है वीडियो आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए और उसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई भी नया वीडियो अप्लोड करते हूं तो उसको नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए तो टेकनिक्स के बारे में बात करते हैं मसाज स्टार्ट करने से पहले अपने हाथ साबुन से अच्छी तरह से दो ले और अपने नाखुन छोटे काट ले पाता है ना अच्छ steak से दूद पाता है तो एज आप एरन लूट पारेशान होते हैं और उसको यह सारे एरिया में बहुत जहाए पैंस होते हैं कि यहां पर अपर्शान मेंहां कान खीशता है तो इसमें जो फर्स टेकनिक है हेड मसाज़ तो इसमें आपको यह दो फिंगर्स यूज़ करने हैं और यहां से आपको ऐसे नीचे स्ट्रोक लगाने हैं ऐसे दो तीन स्ट्रोक लगाने के बाद ज्यादा प्रेशर अपलाई नहीं करना है हलके हटों से स्टार्ट करके ऐसे सर्कल्स बनाने हैं दो तीन सर्कल्स बनाने हैं यहां से एयर के नीचे तक यहां पे यह टच होना चाहिए इस तरह से दो तीन सर्कल्स बनाएं इससे यहां पे जो में जो बच्चे का पेंस रहता है उससे बहुत उसको रिलीस मिलेगा और बच्चा खा पाईगा और इसके नींद भी अच्छी हो पाएगी तीसरा अपना टेकनिक है जो जो के मसज रहते हैं वहां पर आपको यह दो फिंगर या एक ही फिंगर लेके यहां पर लिप और बॉटम लिप के यहां पर ऐसे आपको मसाज देना है ऐसे दो-तीन बार करने के बाद आप डॉट वाइस भी कर सकते हैं, आप डॉट्स बना सकते हैं यह मसाज आप अंदर गॉम्स प्रहिंल वी, देग अंदर भी दे सकते हैं, बच्छा कितना कमफरिबल होना चाहिए, बच्छे को अंदर भी मसाज दीजे हैं यहां पे जब गम्स बहुत ज़दा स्वैल होते हैं और बहुत ज़दा एंफ्लमेशन रहता है उस पे तो आप बर्फ का टुकड़ा एक कॉटन के कपड़े में ऐसे बना के वैसे उसको यूज करके भी मसाज कर सकते हैं लेकिन थंडी के मौसा में यह नहीं करना चाहिए आपने चाहिख पूराय करके सर्कल बनाने हैं ह्चो üzer हम के उसके टिप्स पर भी सर्कल बनाने है तो इससे बहुत बच्चे को काफि दा रहत मिलेगे तो वित करते हों कि यह टेख्वेयल आप अपने बच्चे के सब्सक्राइप सीथर्ण बच्चा है तो उनके पारेंट्स के साथ आप ये वीडियो शेर कर सकते हैं जो कोई प्रेगनट लेडी है तो उसके साथ भी आप ये वीडियो शेर कर सकते है ताकि उनको भी इस वीडियो के इंफोरमेशन से फाइदा हो तो मिलेंगे नेक्स वीडियो में एक नए टॉपिक क साथ तब तक के लिए टेक केर बाई बाई